कि नमस्कार आप देखरें पेंजेनिश 24 आज हम लोग एहमदाबाद के जो भिलवाडा एरिया में आए हुए जहां पे स्री संगमलाल गुपता जो प्रतापगड के संसद है और संगमलाली का अमदाबाद में आगमन था राष्टी अस्तर पर उनका ओविसी मूर्ट्या की बैठक थी वैशन स्माज के साथ में अपने बैठक करें सामाज लिए बांटे कर नीचे निए अपने बैसर QULK इंद्स अथा और उनसे को चरचा कीजा इस देश पर हमने आ किfish मिटम रखी है तो यह क्या ऐसा देखा सकता है कि 224 लेख्चनन है अले Sun अन्य वालव जो एलक्षन है उसको hisको दियान में रखाला 놀inson कि 22 एक है उसकी तईयारी तो पहले से चली रही है राश्टी स लेकिन जो विसी मौ्चा मौचा जो भाधी जंता पार्टी का जो मौचा है मुख्यू मौचा। उस मौच्षय का गुद्च कि मौचिया से जुल जितने में समाज के लोग हैं उनको जोड़ke के जाए और समाज को जोड़ कर और पार्टी को आगे बढ़ाने की खुशिस की जाए जिसके प्रदेश इस्तर पर यहां पर मिटिंग रखी की गई थी सुबह दीने सौहल में और समाज वैसे समाज के लोगों से मिलना चाहते थे उनकी इच्छा थी तो इसलिए यह कारेक्रिम रखा गया है और उनका हम बहुत हिद्धा पुरुव स्वागत करते हैं देखिए हम परताबगर से लोगस्भाष शांसद हैं उसके पहले मैं परताबगर से यमिले था और उसके बाद मैं राश्टी महामंत्री हूं और निरंतरम हर परदेशों के परवास पर हैं भी महारा बैठक के बाद जो हमारे भासा भासी सिल के दूसरे प्रांतों से यहां लोग रहते हैं बिजनेस ब्योशाय करते हैं उनके साथ हमने बैठक के किया और अभी यहां हमारे जो बैठक करने वाले लोग हैं बैठ समाज के उनके साथ हम बैठक कर रहे हैं रही बात दो हजार च चुनाव हुएं और चुनाव में एक भारी जीत हुई है क्योंकि भारती जनता पार्टी के कारकरता निरंतर एलट मूड में रहते हैं जब पार्टी का निर्देश होता है सिर्फ उनको क्योंकि जनता के बीच में निरंतर हैं कोई तैयारी करने की आवशकता नहीं पड़ती ह गुजरात में आपको क्या लग रहा है कि गुजरात में जो बिपक्ष के जो नेता बिपक्ष पार्टी जो उबर के आने वाले कौन से ऐसे पार्टी दिखाई दे रहे हैं देखिए भारती जनता पार्टी के सामने कोई पार्टी ही नहीं है कोई बिपक्ष ही नहीं है आपने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश के चुनाओं में विपक्ष पूरी ताकत के साथ उसका यही कहना था किस बार भारती जनता पार्टी की यहां सरकार नहीं बनेगी उसकी सव सीटे आएंगी मोदी जी का सम्मान घड जाएगा मगर उत्तर प्रदेश की देव तूल जानता ने एक एतिहासिक बिजय दिया 273 सीटे हम जीते हैं इस सालों के बाद दुबारा तो जनता विकास देखती है भारती जनता पार्टी जिस दिन से इस देश में मोदी जी के नेत्रित में देश की सरकार बनी है तब से हमारा देश समरिद्ध साली की तरफ है गुजरात गुजरात है और कुजरात में आम आदमी पार्टी की अभी जो कोर्पराशन की इलेक्षन हुई लाश्ण में गांधीनेगर कोर्पराशन का इलेक्षन हुआ जमानत भी जब तो हो गई थी आपको पता है तो भारजिन्ता पार्टी और गुजरात ने पुरा देश को नेतरूत्व दिया आजादी के टाइम पे भी मात्मा गांधी से लेके सदार पटल जी का नेतरूत था और आज पूरे देश को गुजरात के लोते सपुद श्री नेंद्र मोदी साब और अमित भाई साहा का पूरी पार्टी को नेतरूत दे रहे है गुजरात एक अलग है गुजरात मोडल पूरे देश में चलता है और गुजरात की जो जनता है वो भारती जनता पार्टी को सत्ताई साल से बहुत प्यार और आसिरवात दे रही है इसलिए कोई यहां कोई भी पार्टी आये तो इसका कोई मतलब नहीं रहेता है गुजरात में अच्छी है गुजरात में अच्छी है, गुजरात की जो इर्फा स्ट्रक्चर है, यहाँ कोई माफ्या गिरी नहीं है, यहाँ आपने अमदावाद में भी कोंग्रेस के सासन जबी था, तो यह अमदावाद की स्तिती क्या थी, आपको पता है, क्या स्तिती थी तभी, और पार्दिन दा प पार्डी को हम कोई स्कीन्ती में लेता ही नहीं,